दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Photoshop सेवन में आप बहुत ही आसानी से wedding album की डिजाइनिंग कैसे कर सकते हैं। दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं कि मैं जो भी चीज़ें बताता हूं वो बहुत ही ज़्यादा आसानी से और स्टेप बाय स्टेप बताता हूं। तो आज की इस वीडियो में भी मैं बहुत ही आसानी से wedding album को डिजाइन करने के लिए सिखाऊंगा, जो कि आप बहुत ही आसानी से आप wedding album को डिजाइन करना सीख जाएंगे। तो दोस्तों अगर आप wedding album को डिजाइन करने के लिए सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक बहुत सारे यहाँ पे वेडिंग के फोटो है और इन फोटो से अभी हम बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही आसान तरीका से wedding album का जो सीट होता है उसे हम डिजाइन करना आपको सिखाएंगे। तो सबसे पहले आपको अपना फोटोशॉप को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर मैं आज फोटोशॉप सेवन में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले क्या करना है, तो wedding album का आपको न्यू सीट लेना पड़ेगा। न्यू सीट लेने के लिए आपको सिंपली फाइल पर क्लिक करना है और न्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे प्रीसेट साइज में आपको यहाँ पे कस्टम पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको विड्थ में इंच सेलेक्ट करना है और हाइट में भी इंच सेलेक्ट करना है। विड्थ में जो होता है यहाँ पे छत्तीस इंच होता है, हाइट में आपको यहाँ पे बारह इंच ले लेना है। उसके बाद रेजुलेशन आप यहाँ पे कम से कम सौ ले लें, इससे कोई दिक्कत नहीं है। और मोड में आप यहाँ पे सी एम वाई के या आर जी बी रख सकते हैं। मैं आपको रिकमेंड करूँगा सी एम वाई के, लेकिन मैं अभी फिलहाल इसमें आर जी बी में रख लेता हूँ। उसके बाद सिंपली यहाँ से ओके करूँगा। तो यहाँ पर wedding album का न्यू पेज हम यहाँ पे क्रिएट कर लिया हूँ। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे जो रूलर बार है, अगर आपका रूलर बार नहीं शो कर रहा है तो कंट्रोल are press करेंगे, यहाँ पे रूलर बार आ जाएंगे। इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे परसेंट पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद व्यू में क्लिक करना है और यहाँ पे न्यू गाइड पे क्लिक करना है। उसके बाद वर्टिकल में आपको यहाँ पे पोजीशन फिफ्टी परसेंट लेना है और उसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक न्यू गाइड का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर आपका गाइड लग चुका है। उसके बाद मैं यहाँ पे सबसे पहले एक न्यू फोटो ले लेता हूँ। यहाँ पर मैं एक वेडिंग फोटो लेता हूँ और यहाँ पर मैं सबसे पहले इसका बैकग्राउंड दूंगा। तो बैकग्राउंड के लिए मैं यहाँ पे इसी का कलर लेने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं इसका थोड़ा सा यहाँ पे सिलेक्शन बना के इसका बैकग्राउंड ले लेता हूँ। तो यहाँ पे रेक्टेंगल मार्की टूल को सेलेक्ट करना है। सिलेक्शन टूल की मदद से इस प्रकार से बैकग्राउंड को सेलेक्ट करना है और उसके बाद कंट्रोल सी करना है और चले जाना है इस वाले पेज में और यहाँ पे कंट्रोल भी करेंगे तो यहाँ पर आपका यहाँ पे बैकग्राउंड आ जाएगा। कंट्रोल टी करके इस प्रकार से इसे बड़ा कर लेना है आपके अपने सीट में। इस प्रकार से इसे मैं यहाँ से बड़ा कर लेता हूँ। तो जैसे कि देख सकते हो कि यहाँ पे हमने बैकग्राउंड ले आया हूँ और उसके बाद इसको ब्लर करूँगा। ब्लर करने के लिए फिल्टर में क्लिक करना है, ब्लर ऑप्शन में क्लिक करेंगे, उसके बाद गॉसियन ब्लर, उसके बाद यहाँ से ओके। यहाँ पे कम से कम छियासी या अस्सी ले लेना है आपको ब्लर। उसके बाद यहाँ से आपको ओके कर लेना है। थोड़ा सा मैं और बढ़ा लेता हूँ। उसके बाद यहाँ से ओके करने के बाद यहाँ पे हमारा बैकग्राउंड आ चुका है। उसके बाद ये जो फोटो है इस फोटो को मैं ले लेता हूँ। कंट्रोल ए करूँगा, कंट्रोल सी, कंट्रोल डब्लू करूँगा और यहाँ पे कंट्रोल बी कर दूंगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर ये इस पेज में हमारा यहाँ पे ये फोटो आ चुका है। उसके बाद इसको इस कोने में लगा लेंगे।
ठीक है। कंट्रोल टी करेंगे और इस प्रकार से इसे बड़ा कर लूँगा मैं और यहाँ पर इसे साइड में रख दूंगा मैं कुछ इस प्रकार से। और साइड में रखने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये फोटो आ चुका है। अब इसको मैं कटिंग करूंगा थोड़ा सा शेप के डिजाइन में, तो उसके लिए आपको यहाँ पे पेन टूल को सेलेक्ट कर लेना है अपने टूल्स बार में। उसके बाद यहाँ से आपको पाथ पे सेलेक्ट करना है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पे साइड में क्लिक करेंगे और यहाँ पर इस प्रकार से साइड में क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से इसको घुमाएंगे और उसके बाद यहाँ पर इसको इस प्रकार से टर्न कर लेंगे और यहाँ से टर्न करते हुए इसका छोर यहाँ पे स्टार्टिंग वाला पॉइंट पे मिला देंगे। उसके बाद यहाँ पर ये पाथ सिलेक्शन हो जाएगा। उसके बाद कंट्रोल प्लस इंटर दबाएंगे और डिलीट बटन दबाएंगे। यहाँ पर देख सकते हो कि आपका ये शेप तैयार हो चुका है। उसके बाद क्या करेंगे, सबसे पहले विंडो में जाएंगे और यहाँ पे लेयर पैनल को ओपन कर लेंगे। यहाँ पे हमारा लेयर पैनल ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर ये जो फर्स्ट वाला, यहाँ पर ये जो फोटो है, इस फोटो को हम सेलेक्ट करेंगे। अगर इस प्रकार से सिलेक्शन आपका क्लिक करने से सेलेक्ट नहीं हो रहा है लेयर, तो यहाँ पे मूव टूल को सेलेक्ट करके यहाँ पे ऊपर में ऑटो सेलेक्ट लेयर वाले ऑप्शन पे चेक मार्क कर देना है। यहाँ पर अब आप जो भी लेयर को सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे लेयर में देखेंगे कि आपका यहाँ पे लेयर सेलेक्ट होगा। बैकग्राउंड सेलेक्ट कर रहा हूँ तो बैकग्राउंड हो रहा है और इस वाले लेयर पे कर रहा हूँ तो लेयर सेलेक्ट हो रहा है। अब इसका एक कॉपी बनाएंगे, उसके लिए यहाँ पे लेयर को सेलेक्ट करके कंट्रोल जे प्रेस करेंगे और यहाँ पे नीचे वाला लेयर को सेलेक्ट करेंगे और कुछ इस प्रकार से इसे बड़ा कर लेंगे और कंट्रोल you press करेंगे अपने कीबोर्ड में और यहाँ से लाइटन इफेक्ट को वाइट कर लेंगे यहाँ से हम, ठीक है। उसके बाद यहाँ से ओके और ओपेसिटी यहाँ से थोड़ा सा यहाँ पर मैं फिफ्टी परसेंट कर लूँगा या यहाँ पर मैं सिक्सटी परसेंट कर लूँगा। तो यहाँ पर भी मैं सिक्सटी परसेंट ही कर लेता हूँ। और उसके बाद यहाँ से आपको शेप टूल में क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे शेप में क्लिक कर लेंगे, ठीक है। और उसके बाद कलर यहाँ से ब्लैक रखना है आपको, ठीक है। और कुछ इस प्रकार से शेप बना लेना है रेक्टेंगल में। और उसके बाद यहाँ से आपको पेन टूल को सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ से पाथ टूल पे क्लिक करेंगे और इसके यहाँ पे साइड में इसको जूम करके उसके बाद इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर ऑप्शन आएगा ऐड एंकर पॉइंट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पे हमारा तीन पॉइंट लग चुका है। उसके बाद अपने कीबोर्ड में कंट्रोल को प्रेस करके रखना है और इस प्रकार से इसे पीछे अंदर की ओर लेके जाना है और इस प्रकार से इसे इस तरीके से घुमा देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो कि कुछ इस टाइप का आपके सामने डिजाइन बन चुका है। उसके बाद यहाँ से मूव टूल को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। और ये शेप देख सकते हो बन चुका है। अब अभी हम क्या करेंगे, इसका एक कॉपी बनाएंगे। तो कंट्रोल जे करेंगे अपने कीबोर्ड में। यहाँ पे देख सकते हो लेयर पैनल में आ, दो लेयर बन चुका है इस शेप का। उसके बाद इस कंट्रोल टी कर लेंगे ऊपर वाला लेयर पे और राइट क्लिक करके यहाँ पर आपको और राइट क्लिक करके आपको यहाँ पर फ्लिप हॉरिजॉन्टल पे क्लिक कर देना है। उसके बाद कंट्रोल उसके बाद कंट्रोल टी तो यहाँ पे किया हुआ ही है। शिफ्ट को प्रेस करके इस प्रकार से इसे ड्रैग कर देंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि दोनों जगह दोनों साइड पे हमारा डिजाइन ये बन चुका है। उसके बाद यहाँ पर ये जो दोनों शेप है, इन दोनों शेप को इस प्रकार से लेयर में लिंक कर लेंगे और कंट्रोल ई प्रेस कर देंगे तो यहाँ पर सिंगल शेप बन जाएगा। उसके बाद कंट्रोल टी करेंगे कुछ इस प्रकार से, ठीक है। और उसके बाद इसको इस प्रकार से छोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे, इसका एक कॉपी बनाएंगे। इसके बाद क्या करेंगे, शिफ्ट और अल्ट को प्रेस करके रखेंगे अपने कीबोर्ड में और इस प्रकार से ड्रैग कर लेंगे हम, कुछ इस प्रकार से थ्री टाइम इसको ड्रैग कर लेना है। और उसके बाद तीनों को यहाँ पर मैं लिंक कर दूंगा, ये तीनों शेप को, और कंट्रोल टी करेंगे, ठीक है। और कुछ इस प्रकार से इसे यहाँ पे साइड में कर लूंगा मैं, तो थोड़ा सा यहाँ पे और छोटा करना पड़ेगा, इसको थोड़ा सा इधर की साइड में कर दूंगा मैं। उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे, इसके पीछे में मैं यहाँ पे स्ट्रोक देने वाला हूँ, यानी कि व्हाइट कलर का एक शेडो देने वाला हूँ। तो इस लेयर पे क्लिक करेंगे, यानी इस शेप पे क्लिक करेंगे। उसके बाद कंट्रोल जे प्रेस करेंगे अपने कीबोर्ड में और नीचे वाले लेयर को सेलेक्ट करेंगे। और सेलेक्ट करने के बाद लेयर में जाएंगे और लेयर स्टाइल और यहाँ पे कलर ओवरले और यहाँ पे कलर पे क्लिक करके व्हाइट कलर को ले लेना है और यहाँ से ओके, यहाँ से भी ओके। कंट्रोल टी प्रेस करेंगे और कुछ इस प्रकार से इस प्रकार से इसे बड़ा कर लूँगा। और उसके बाद क्या करेंगे, इसी का एक कॉपी बनाएंगे, तो कंट्रोल जे कंट्रोल टी कुछ इस प्रकार से यहाँ पे नीचे में ले आएंगे और एरो की की मदद से अपने कीबोर्ड में यहाँ पे इस प्रकार से इसे एडजस्ट कर लेंगे, सेंटर में कर लूँगा और एंटर दबा दूंगा, ठीक है। एक बार फिर से कंट्रोल जे कंट्रोल टी नीचे लाएंगे इस लेयर को, वाइट कलर वाला लेयर को, और इस प्रकार से इसे इसे भी मैं एडजस्ट कर लूँगा बहुत ही आसानी से, ठीक है। तो यहाँ पर हमने एडजस्ट कर ली, एंटर दबाया तो यहाँ पर हमारा एडजस्ट हो गया है। और उसके बाद ये जो वाइट कलर वाला जितना भी यहाँ पे पीछे में दिया हूँ, इसका यहाँ पे ओपेसिटी कम करने वाला हूँ। तो यहाँ पे सेलेक्ट करके नीचे वाला जितना भी देख सकते हो ये कलर है, यहाँ पे इसको सेलेक्ट करने के बाद भी पता चलेगा कि कौन कौन सा शेप है। तो वाइट कलर वाले पे क्लिक करके इसका ओपेसिटी यहाँ से सिक्सटी परसेंट कर लेना है, ठीक है, और एंटर। और सभी का यहाँ पे क्लिक कर करके यहाँ पे इसका ओपेसिटी को कम कर दूंगा मैं, ठीक है। और नीचे वाले फिर से यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से इसका भी ओपेसिटी सिक्सटी परसेंट करके चेंज कर देना है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर देख सकते हो सबका ओपेसिटी कम हो चुका है। तो उसके बाद यहाँ पे इसके अंदर मैं फोटो फिल करने वाला हूँ इस शेप के अंदर। तो सबसे पहले चले जाना है अपने फोल्डर में। तो सबसे पहले चले जाना है मुझे अपना फोल्डर में जहाँ पर कि मैंने अपना फोटो रखा हूँ। और उसके बाद एक एक करके यहाँ से जैसे कि एक फोटो लेता हूँ, इसे ड्रैग करके अपने फोटोशॉप में ओपन कर लूंगा। Control A, control C, control W, जिससे हमारा फोटो सेलेक्ट होगा, कॉपी होगा, क्लोज हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे जिस भी शेप में आपको फोटो डालना है उस शेप को सबसे पहले सेलेक्ट कर लेना है। इस प्रकार से क्लिक कर देंगे और कंट्रोल बी कर देंगे और अल्ट कंट्रोल जी प्रेस करना है और कंट्रोल टी प्रेस करना है, ठीक है। आपका फोटो यहाँ पे आकर के यहाँ पे लग जाएगा और कंट्रोल टी की मदद से इसे यहाँ से आपको एडजस्ट कर लेना है, ठीक है। चलिए आपको अगर समझ में नहीं आया तो फिर से मैं बताता हूँ। सबसे पहले आपने चले जाना है फोल्डर में और यहाँ से आपको सबसे पहले आपको अपना एक फोटो ले लेना है। यहाँ से मैं एक फोटो ले लेता हूँ, ठीक है। और इस फोटो को लेने के बाद मैं चले जाऊँगा अपने फोटोशॉप में, यहाँ पर खोल लिया। इसको पहले कंट्रोल ए करेंगे, ये सेलेक्ट हो जाएगा। कंट्रोल सी करेंगे, ये कॉपी हो जाएगा और कंट्रोल डब्लू करेंगे, ये फोटो क्लोज हो जाएगा। अब जिस भी शेप में आपको ये फोटो को डालना है उस शेप को पहले क्लिक करके यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि नीचे वाले सेलेक्ट करूँगा तो लेयर देखिए यहाँ पे सेलेक्ट दूसरा हो जाता है और बीच वाले को सेलेक्ट किया तो लेयर यहाँ पे ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो गया। क्यों? क्योंकि मैं ऑटो सेलेक्ट लेयर पे क्लिक कर दिया हूँ, तो जिस पर जिस पर भी क्लिक करेंगे वही लेयर आपका यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद कंट्रोल भी करना है, ठीक है। उसके बाद अपने कीबोर्ड में अल्ट कंट्रोल जी प्रेस करना है, जिसके अंदर की ये जो फोटो है उसी शेप के अंदर आपका चला जाएगा। कंट्रोल टी करेंगे और यहाँ से इसके शिफ्ट शिफ्ट को पकड़ के पकड़ करके इस प्रकार से छोटा कर लेना है और यहाँ से आपको एडजस्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे एडजस्ट कर लिया कंट्रोल टी की मदद से। यहाँ पे देख सकते हो फोटो हमारा आ चुका है, ठीक है। और उसके बाद क्या करेंगे, आप फिर से मैं यहाँ पे एक न्यू फोटो ले लेता हूँ और यहाँ पर मैं एक और फोटो लेता हूँ। तो जैसे कि मैं यहाँ पर एक और फोटो ले रहा हूँ, इस फोटो को यहाँ पे फोटोशॉप में ओपन कर लूंगा। Control A, control C, control W और यहाँ पर इस शेप को सेलेक्ट करके कंट्रोल बी और उसके बाद अल्ट कंट्रोल जी प्रेस करेंगे और कंट्रोल टी करके यहाँ पे ये जो फोटो है इस प्रकार से यहाँ पर आपको एडजस्ट कर लेना है, ठीक है। और एडजस्ट करने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको ओके पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपका ये जो फोटो है इसके अंदर, इस शेप के अंदर आ चुका है तीनों का तीनों फोटो, ठीक है। चलिए अब मुझे क्या करना है, यहाँ पर एक साइड में यहाँ पे फोटो देना है। तो मैं यहाँ पर फिलहाल एक फोटो ले लेता हूँ और इसको यहाँ पर मैं ओपन कर लेता हूँ। Control A, control C, control W और यहाँ पर कंट्रोल बी, कंट्रोल टी, इसको यहाँ पर कंट्रोल टी करके साइड में लाएंगे और शिफ्ट को पकड़ के इस प्रकार से बड़ा कर लेंगे। और इसके बीच में मैं एक फ़ोटो देने वाला हूँ, तो यहाँ पर मैं एक फ़ोटो ले लेता हूँ ये वाला, और इस फोटो को लेकर के अपने फोटोशॉप में ओपन कर लूँगा। Control A, control C, control W और यहाँ पर बैकग्राउंड में क्लिक करके कंट्रोल बी, कंट्रोल टी और इसको यहाँ पर ले आएंगे फ़ोटो को, ठीक है। और सबसे पहले क्या करेंगे, इस फोटो को सबसे ऊपर ले आएंगे, लेयर के सबसे ऊपर। यहाँ पर मैं फ़ोटो को लेयर के ऊपर ले आया और उसके बाद कुछ इस प्रकार से फ़ोटो को बड़ा कर लेंगे और ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इरेजर टूल को सिलेक्ट करेंगे अपने टूल्स बार में। उसके बाद यहाँ पे उसके बाद मोड में यहाँ पर आपको ब्रश सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से क्लिक करके सबसे पहले आपको सॉफ्ट ब्रश को सेलेक्ट कर लेना है यहाँ से, ठीक है। और यहाँ पे ओपेसिटी वगैरह हंड्रेड और फ्लो भी हंड्रेड रखना है। उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे, इसका जो ब्रश का साइज है वो मैं यहाँ पर बड़ा कर लूँगा, ठीक है। और उसके बाद कुछ इस प्रकार से इसे मैं यहाँ पर यहाँ पे साइड साइड में यहाँ पे इरेज में कर लूँगा फोटो को, ठीक है। इधर भी साइड यहाँ पे मैं इरेज कर लेता हूँ। और उसके बाद यहाँ पे कंट्रोल टी प्रेस करेंगे और इस प्रकार से इसे यहाँ पर मैं ड्रैग कर लूँगा, ठीक है, फोटो को। और ड्रैग करने के बाद थोड़ा सा और यहाँ पे ड्रैग करके ऊपर कर लेंगे और यहाँ पे देख सकते हो फोटो एडजस्ट हो चुका है। लेकिन अभी क्या करेंगे, इस फोटो को यहाँ पे बैकग्राउंड के सामने लाऊंगा, तो यहाँ पे इसको ड्रैग करके लेयर के यहाँ पे नीचे लाया हूँ बैकग्राउंड के ऊपर, तो यहाँ पे सभी फोटो के अंदर चला गया है। उसके बाद कंट्रोल टी प्रेस करेंगे, कुछ इस प्रकार से इसे थोड़ा सा इसको टिल्ट करके घुमा देंगे हम, ठीक है। और इसका जो बैकग्राउंड है, बैकग्राउंड को क्लिक करेंगे, कंट्रोल you press करेंगे और कुछ इस प्रकार से इसे बढ़ा लेंगे। तो इतना आप बढ़ा भी सकते हैं और उसके बाद ओके कर सकते हैं। तो पहले जैसे था वैसे भी इस प्रकार से बैकग्राउंड भी रख सकते हो। यहाँ पे कलर जो है एकदम से मैच कर रहा है और आप चाहो तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार का भी कलर को रख सकते हो, जिससे कि आपका कलर जो है और भी ज़्यादा इनहेंस होके आ जाए और देखने में बहुत ही ज़्यादा मैच कलर ये भी लग रहा है, इसमें भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप इसको सेव करना चाहते हो तो अगर आप इसको पी एस डी में सेव करना चाहते हो, पी एस डी अपना बना करके इसको रखना चाहते हो और बाद में कभी आप इसके अंदर भी फोटो अगर डालना चाहते हो तो इसको सेव करना पड़ेगा आपको पी एस डी में। पी एस डी में सेव करने के लिए फाइल में क्लिक करें और उसके बाद यहाँ पर आपको सेव एज पे क्लिक करें। उसके बाद डेस्कटॉप में जाएँ, यहाँ पे जहाँ पर भी आप इसको सेव करना चाहते हो, और उसके बाद फॉर्मेट में क्लिक करके यहाँ पे पी एस डी सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे फाइल का नाम दे देना है। तो यहाँ पर मैं बारह छत्तीस लिख लेता हूँ, ठीक है, पेज, और यहाँ पर मैं सेव पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है, यहाँ पे सेव हो जाएगा। ये हो गया पी एस डी में सेव। उसके बाद यहाँ पे जे पी जी में सेव करने के लिए फिर से सेव सेव एज पे क्लिक करें और उसके बाद यहाँ से फॉर्मेट सिर्फ चेंज करके जे पी जी सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से आपको जे पी जी से बेटर होगा कि पी एन जी सेव करें, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी, पी एन जी करता हूँ, उसका क्वालिटी थोड़ा जे पी जी से बेटर रहता है। और यहाँ पे सेव पर क्लिक करेंगे और यहाँ से ओके। उसके बाद यहाँ पर ये जो आपका wedding album का जो पेज है वो आपका पी एन जी में सेव हो चुका है। अभी मैं आपको डेस्कटॉप में ले आकर के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा ये जो पेज है वो हमारा सेव हो चुका है। कुछ इस टाइप से बहुत ही आसानी से आप wedding album का सीट को डिजाइन कर सकते हो। तो दोस्तों I hope कि वीडियो आपको काफी ज्यादा पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। दोस्तों अगर आपको wedding album से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों मैं मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।